हेलो एवरिवन कैसे हैं आप लोग आई हूब कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे और अपनी प्रेग्नेंसी को अच्छे सी जॉय भी कर रहे होंगे आज की वीडियो में आप जानेंगे कि अगर आपको भी सपने आते हैं बच्चे को जनम देने का सपना आता है तो इसका क्या मतलब होता है यह क्यों आता है देखिए किसी भी सपने का अपना एक अलग मतलब हो सकता है यह आपके जीवन में आने वाले कल की तरफ इशारा कर सक कुछ हैं या आपकी वर्तमान इस्तिती के बारे में कुछ बता सकते हैं एक कलपना का आएना भीव होते हैं तो आज की हम बात करने वाले हैं कि बच्चे कर जिनम के सपना देखना तो किस बात के संकेत देता है जोतिस सास्त का क्या मानना है जोतिस में इसके बारे में कई बाते प्रिचलित हैं और ये हमारी भावनाओं से जुड़े होते हैं कई बारा आप ऐसे सपने देखते हैं जो आपके भरतमान या भविस से जुड़े होते हैं सपने आपके भविष्ट का भी संकेत दे सकते हैं और कई तरह के बदलाबों की ओर इशारा करते हैं तो ऐसे ही सपनों में से एक सपने है बच्चे का जनम का सपने में खुद को गरवस्ता में देखना बच्चे का जनम देखना या किसी करीबी के जीवन में नन्य महमान का इस बारे में और कि मतलब है और यह कैसे आपकी जीवन स의 जुड़ा हो सकता है इसके बारे में हम डेटें में बात करने यह सपना इस बात का भी परतीक है कि आपके रास्ते में कुछ रोमान चक घड़नाय आने वाली हैं और आप कोई नई सुरुआत कर सकते हैं ठीक है आप असल जीवन में एक नए चरण की सुरुआत करने के लिए तैयार हो सकते हैं आपके सपने में बच्चे का जनम एक नई संकेत हो सकता है जो जल्द ही आपके जीवन में दस्तक दे सकता है तो सपने में बच्चे का जनम जो है रचनात्मका का प्रतिक होता है मतलब कि अगर आपको सपने में किसी बच्चे का जनम दिखाई देता है तो यह आपकी रचमात्मक छमता और नए विचारों परियो जन या प्रतिवाओं को दुनिया में लाने की इच्छा का एक प्रतिनिदिक कर सकता है मतलब कि यह सपना बताता है कि आपके रच्चमात्मक पक्ष होते हैं पोशिक्त और विक्सित करने की आवसकता है अगर आप बच्चों की माँ हैं और यह सपना देख रहे हैं तो यह आपके म्रतिक का जो है संकेत भी हो सकता है बच्ची के जनम से सपने के आपके एक नए पहलू के जनम का प्रतिवित भी हो सकता है जैसे की नए लक्षन भावनाय और यह अंत्रडेश्टिक आदी सपने में बच्चे का नविकरण का संकेत जैसे की बच्ची के जनम के सपने ठीक है किसी अजनभी को देखने का मतलब देखना है आपके जीवन में एक कठे निया चुनौती पूर्बक अब्धी से गुजरने वाले एक नभीकरन की भाबना का संकेत दे सकता है ऐसा संभवे कि आपके जीवन में लंबे समय से चलिया रही समस्या समाप्त हो जाएं और आपको बच्छे का जरम देखा हो और आप जलड ही अपने घर में भी नन्ने महमान की उमीद कर रही हो ठीक है सपने में किसी ज़नभी बच्छे का जरम देखना यह संकेत भी देता है दिया आप सपने में किसी अजनभी बच्चे को जरम लेते हुए देखती तो समझें कि आप बहुत जल ही जीवन में बदलाब देख सकती हैं ऐसे कोई भी सपने आपके जीवन में किसी भी तरह के बदलाब का संकेत हो सकते हैं हो सकता है कि आपको जल ही कोई नई नौकरी में ले या आप किसी नए रिस्ते जैसे साधी के बंदन में बनने जा रही हो आपकी साधी नहीं हुई है और आप खुद के बच्चे के जनम का सपना देखती हैं बच्चे के जनम क आने वाली चुनोतियों या बदलावों के बारे में अनिश्चित या आसंका का प्रतिक भी हो सकता है ऐसा संभव है कि आप किसी बात को लेकर काफी दिनों से परशान है और आपका जो हल है होजने में असमर्द रहे गए हैं तो आपको इस तरह के भी सपने आ सकते हैं सपने म जोड़मा बच्चों का जनम देखने का मतलब होता है यदि आप जल्द ही जोड़मा बच्चों की मा बनने वाली हैं और ऐसा कोई भी सपना देखती है तो यह सवहाविक है लेकिन यदि ऐसा नहीं है तो यह आपके जीवन में असुंतलन का संकेत भी दे सकता है ऐसा सपना आपको भविश्ट में कुछ अच्छी बातों का संकेथ देता है आपको जलद ही कोई अच्छी ख़बर सुनने को मिल सकती है आपको जलद ही किसी करीबी के घर में बचे का जनम हो सकता है बच्चे के जनम का सपना जीवन में कई तरह के उतार चड़ावों की और इशारा करता है ये एक समान जोतिस का अनुमान है और ऐसा हमेंसे जरूर नहीं कि ये आपके लिए सही हो लेकिन कुछ लोगों के जीवन में ये संके सही भी हो सकते हैं इसलिए मैंने आपको डिटिल में बताए कि ये कई तरह के जो संकेत हैं हो सकते हैं आपके साथ ऐसा होने वल हो क्योंकि ये कई तरह पिशारा करते हैं बच्चे का जनम सुब भी होता है कभी-कभी अगर अब विभाईता है तो सुब समचा लेके भी आता है बच्चे का जनम और बहुत सी चीज़े होती हैं बहुत अर्चराब होते हैं बहुत चीज़े ऐसी होती हैं जो संकेत देती हैं पहले से कभी कभी हमें बहुत ज्यादा ठीशन होते तो ठीशन से भीbalance से भी हमें में अच्छे इसे सपनेव आते हैं चूकी नहीं आज़ें nowhere तो इसका मतलब कुछ भी और आपको टीशन नहीं लेनी सपने अगर तो आपको जादा चिंदा करने की जुरुत नहीं है बस मन में अच्छा-च्छा सोचना है ठीक है अच्छा ही होगा आगे बाकी ये वीडियो अगर थोड़ा सा भी हैलफू लगता है तो वीडियो को आगे जिरू शियर करें चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं करें तो चैन